नमस्ते मैं रजत हूँ और आप दी ललन टॉप देख रहे हैं एक सितंबर से भयंकर चालान काटे जा रहे हैं क्योंकि इसी दिन से नए ट्रैफिक नियम लागू हुए हैं किसी का लाकों का चालान हुआ तो किसी ने चालान के चलते अपनी गाड़ी ही फूंग डाली और कुछ तो ऐसे भी थे जो चालान के डर से पुलिस से सडक पर गुंड़ाई करने लगें मतलब एक तो चोरी और उपर से सीना चोरी इसी कहाबत से मिलता जुलता एक वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है मामला दिल्ली के ISBT का है यहाँ पर एक लड़की को जब ट्रैफिक पुलिस ने रोका तो पहले वो हाथ पैर जोडने लगी और बात में पुलिस को हेलमेट खींच कर मानने की धमकी देने लगी लड़की स्कूटी पर थी, नमबर प्लेट टूटी हुई थी उसने हेलमेट तो लगाया था पर बेल्ट नहीं बांदी थी यानि जो हेलमेट की बद्दी होती है वो उसने नहीं बांदी थी इतना ही नहीं वो एयरफोन लगा कर ड्राइब कर रही थी अब पुलिस ने रोका तो वो सक्पका गई, कांपने लगी और अपनी मम्मी को फोन करने लगी और सुसाइड करने की धमकी तक देने लगी बोलने लगी कि उसका कल कोई टेस्ट हुआ है, तबियत ठीक नहीं है, वो कांप रही है, उसे जाने दे पुलिस ने भी कहा कि गलती की है, इसलिए कांप रही हो उसने अपना हेलमेट उतार कर भी फेंक दिया, पुलिस वाले के पैर पर स्कूटी भी चड़ा दी भागने की कोशिश करने लगी, लेकिन पुलिस ने स्कूटर की चावी निकाल ली, ये ड्रामा करीब 20 मिनट तक चला, और फिर पुलिस ने उसका बिना चालान कि ये ही उसे जाने दिया बाद में आपने गलती कि उसका चलान कर रहे हैं, लेका माझाना, लेका माझाना, शुनलो, लेका माझाना, ड्रामा मत करो, पूरी पुलिस कपकप लिकी है, अले, सुनलो, एक मदूट उप शाओ, इस तो बंद करो, ऐसे थो रहे हैं जो आप चाहो तो वही होगा, ये प्र मलब एक तो आपकी गलती हो और उपर से चालान से बचने के लिए पुलिस को ही आंख दिखा रहे हो हलाकि सवाल ये भी है कि पुलिस उस जैसे किते लोगों को बिना चालान के जाने देगी और इस तरह लड़की को छोड़ कर पुलिस भी गरत नजीर ही पेश कर रही है पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज को जरूर लाइक करें और हम से जुनने का सबसे बहतरीन तरीका है दी ललन टॉप के अंड्रोइड आप तो आप दी ललन टॉप के अंड्रोइड आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं शुक्रिया